हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert triple six पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करेंगे गाइस वो candle wax reading होगी, जैसे कि आप देख ही रहे हैं, ठीक है। और मैंने आज का टॉपिक लिया है कि वो आपको लेकर इन दिनों क्या soch rahe hain, ठीक है। ये आपका फेवरेट है, मैं ज़रूर जानती हूँ, ठीक है। तो पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा और आपको पसंद आए तो लाइक और subscribe करना मत भूलिए, ठीक है। गाइज़ लाइक देने से आप मुझे मोटिवेशन तो मिलता ही है, बल्कि मेरी वीडियोस प्रायोरिटी पे आती है। तो मैं यही चाहती हूँ कि आप मुझे आ, मेरे चैनल को लाइक कीजिए और subscribe ज़रूर कीजिए। अगर वीडियो पसंद आती है, आपसे रेजोनेट करती है, तो कुछ भी आप मेरे सजेशन मेरे कमेंट सेक्शन में सजेशन दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इंस्टाग्राम पे मैं छोटी छोटी रील्स डालती रहती हूँ, वो चेक कीजिए। और फेसबुक पेज भी है मेरा, ठीक है, उसको भी फॉलो कर सकते हैं आप। वहाँ पे बहुत आपको अच्छी रीडिंग्स मिलेगी, छोटी छोटी बातें जो आप आपके दिलो दिमाग में आती रहती है। Tarot expert triple six के नाम से मेरी आईडी है, जाके सर्च कीजिए, ठीक है, बहुत जल्दी मिल जाऊँगी आपको, ठीक है <laughs> गाइज़। और इसके अलावा personal reading के लिए आपको स्क्रीन पे या थंबनेल पे एक नाम नंबर मिलेगा, वो मेरा whatsapp नंबर है। मुझे मैसेज कीजिए, सारी जानकारी मिल जाएगी, कॉल मत कीजिए, ठीक है। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस है, कहीं सोचने की ज़रूरत नहीं है, ट्राई करके देखिए, ठीक है। आ, मैं फुल डिटेल रीडिंग करती हूँ और लगभग बहुत सारी रीडिंग्स ऐसी होती है जो मैच भी होती है, ठीक है। मैं सिर्फ थोड़ा सा टाइम कम होता है इसलिए मैं कम्युनिटी पोस्ट पे मतलब फीडबैक नहीं भेज पाती, तो इसका मुझे ये नहीं है कि मेरे चैनल को मुझे आपका सपोर्ट मिल रहा है, बस बस यही काफ़ी है, ठीक है। आप personal reading के लिए भी देख सकते हैं या फिर आप कमेंट सेक्शन में सर्च कीजिएगा, कई लोग बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा जिन्होंने करा है, personal reading लिए है, उन्होंने बहुत अच्छा कहा है, ठीक है। आप चेक ज़रूर कर लीजिएगा, अदरवाइज़ आपकी इच्छा है। लेकिन यहाँ पे देखिए आज मैं ये वीडियो में हम एक इंट्यूटिव रीडिंग करने जा रहे हैं, ठीक है। हो सकता है कि सबसे मैच करे, हो सकता है नहीं भी करे, ठीक है। तो जितने आपसे मैसेजेस मिले उतने ही लीजिएगा, क्योंकि ये इंट्यूटिव रीडिंग होती है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। और मैं चाहूँगी अपना मन शांत कर लीजिए, अपने पार्टनर का थ्री टाइम्स नाम दोहराइए। और सबसे पहले जो बड़े हैं इष्ट देव, गुरुदेव, जिनको भी आप इस आप पूजा आराधना करते हैं, ठीक है, उनको ज़रूर ध्यान में रखिए, ठीक है, क्योंकि वो ही सबसे मेरे ख्याल से प्रायोरिटी उन्हीं के लिए होनी चाहिए, ठीक है। क्योंकि किसी के सामने कुछ कहोगे कुछ भी नहीं मिलेगा आपको, लेकिन उनके सामने अगर रो भी दोगे ना तो आपकी सच्चाई को समझ लेंगे, ठीक है। वो अंतर्यामी है, ठीक है, सब कुछ जानते हैं, उनको कहने की ज़रूरत नहीं है, आपके आंसू उनको बता देंगे, ठीक है। तो एक बार ट्राई करके देखिए, मैं ऐसा ऐसा मानती हूँ, मेरा मानना है, ठीक है। इष्ट देव जो होते हैं सबसे एक ही को इष्ट देव रखिए, सब भगवान एक जैसे होते हैं, ठीक है। तो जिस भी भगवान को या गुरुदेव को, अल्लाह को आप मानते हैं, तो उनके सामने एक बार अपनी बात रख के देखिए, या मत कहिए कुछ भी, बस उनके सामने अपने अपने मन की मन ही मन बोलिए कुछ, ठीक है। वो अपने अंतर्यामी है तो अपने आप समझेंगे, ठीक है। मेरा ये मानना है, आप करके देखिए, ठीक है। <laughs> कोई मैनिफेस्टेशन, कुछ भी ट्रिक्स काम में नहीं आएगी। अगर आप सच्चे दिल से किसी को मानते हैं इष्ट देव को, तो वो ही आपकी हेल्प करेंगे, मैं ये मानती हूँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। ऑल राइट, तो यस, वो आपको lekar kya soch rahe hain, चलिए देखते हैं। यूनिवर्स, जो भी मेरे व्यूअर्स मेरी रीडिंग को देख रहे हैं, उनके पार्टनर्स मेरे रिलेशनशिप में क्या soch rahe hain।
देखिए, सबसे पहले स्टार साइन की बात करूँ तो मैं यहाँ पे सेजिटेरियस मुझे स्ट्रांगली लग रहा है कोई, और और स्टार साइन मुझे लगभग सारे ही आ गए हैं, ठीक है। स्टार साइन के बारे में बात नहीं करूँगी, सेजिटेरियस मुझे प्रोमिनेंट लग रहा है, बाकी और कोई भी स्टार साइन हो सकता है, ठीक है। स्टार साइन पे मत जाइएगा, आप रीडिंग देखिए, ठीक है। यहाँ पे एनर्जीज क्या कह रही है, मुझे ऐसा लगता है कि आपके जो पार्टनर है एक लीडरशिप क्वालिटी उनमें है, ठीक है। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर किसी चीज़ को अपने हाथ में लेते हैं तो उसको पूरा करते हैं, दमखम काफ़ी है इन, इस इंसान में, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है बहुत इंडिपेंडेंट, बहुत ग्राउंडेड और बहुत ही स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी है जिनसे आप डील कर रहे हैं, ठीक है। ये जैसे कहते हैं ना कि एक लीडरशिप क्वालिटी तो है ही इनमें, लेकिन जो भी करते हैं वो मतलब तन मन धन से उस चीज़ को निभाते भी हैं, ठीक है। ये कई बार आपको लगता है कि कुछ भी नहीं करते, लेकिन जब करने बैठते हैं तो बहुत कुछ कर जाते हैं, ठीक है। इस तरह से एनर्जीज मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। इस इंसान की आपके लिए एनर्जी ये है कि अब ये कुछ अपने हाथ में लेना चाहते हैं, ये किसी से घबराने वाले नहीं है। डर इनके आसपास नहीं बैठ रहा, क्योंकि यहाँ पे पहले ऐसा लगता है कि किसी चीज़ का कंप्लीशन हो रहा। पहले आपके रिलेशनशिप में डर रहे थे, ठीक है, लेकिन अब मैं जाने क्या पावर आई इनमें, I don't know, एक चेंज देख पा रही हूँ, ठीक है, जिससे इनको करेज और साहस मिल रहा है। बहुत ज़्यादा इनकी एनर्जीज जो है बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी के रूप में बदलती जा रही है। कुछ ना कुछ ऐसा अचीव किया है या कुछ ना कुछ इनको मिला है जिसके कारण, या कुछ ना कुछ ऐसा कर रहे हैं जिसके कारण इनको मतलब एक जैसे कहते हैं ना कॉन्फिडेंस लेवल इनका बढ़ता जा रहा है, ठीक है। कहूँ तो ये अब डरने वाली बात तो है ही नहीं, अगर आपसे प्यार है तो उसमें डरेंगे नहीं, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि इनमें हिम्मत और ताकत आती जा रही है, कुछ ऐसा किया है आपके रिलेशनशिप में। मैं ऐसा देख पा रही हूँ कि ये आप खुशियाँ देखते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है। ये जैसे कहते हैं ना कि किसी रिलेशनशिप के बारे में ऐसा भी है कि इनका कोई पास्ट रह चुका है, अब जाने किससे मिलेगी ये बातें, नहीं मिलेगी, ठीक है, लेकिन आपसे जितना मैच करे। अगर इनका कोई पास्ट रह गया और आपको मालूम था तो मुझे ऐसा लग रहा है कि उन चीज़ों को भी ये मतलब किसी ने धोखा दिया था, कोई पास्ट था, तो उसको भी ये फॉरगिव करके आगे बढ़ रहे हैं। अभी मतलब मन में कोई बुरी भावना नहीं रखना चाहते, क्योंकि आप इनके जीवन में हो, आपको लेकर ये बहुत ज़्यादा ब्लेस्ड हैं और कहीं ना कहीं ये सोचते हैं कि आप इनके जीवन में एक जैसे कहते हैं ना पॉजिटिविटी लेकर आए हो और ये किसी को माफ़ करने के लिए तैयार हैं। देखिए, जब हम गिल्ट में होते हैं, किसी ने धोखा दिया होता है, तो हम बहुत कहते हैं कि इस भगवान इसको ऐसा कर दो, वैसा कर दो, मतलब बददुआएँ जैसी लगती हैं, ठीक है। मतलब ऐसा इनका मतलब ये किसी से धोखा खाकर भी मतलब पहले शायद सोचते थे ऐसा, लेकिन अब इनके मन में कोई भी गिल्ट नहीं है, ठीक है। जब से आए हो आप पॉजिटिव सोच रहे हैं और किसी के लिए बुरा नहीं सोचते, अच्छा ही सोचते हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं इनकी भावनाएं, इनमें जो बदलाव आ रहा है वो बदल चुके हैं, ठीक है। आ, ये आपके साथ एक्चुअली एनर्जीज़ क्या हैं, या तो ये बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करते हैं या फिर ट्रैवल करके आपसे मिलने आते हैं या फिर दूर रहते हैं, लॉन्ग डिस्टेंस मुझे बहुत बहुत लोगों में दिख रहा है। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो भी ये आपके साथ एक रास्ते पे जाना चाहते हैं जहाँ पे इनको बिल्कुल लगता है कि बिल्कुल सही रास्ता है, ठीक है। ये आपके साथ बहुत लंबी यात्रा करना चाहते हैं या फिर आपको जैसे कहते हैं ना डेट पे ले जाना चाहते हैं, कहीं कहीं दूर ले जाना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। लेकिन ये सबके लिए मैसेजेस रेजोनेट नहीं करेगा, लेकिन आपसे मिलने की तमन्ना ज़रूर रखते हैं, ठीक है। और क्या है यहाँ पे जैसे कहते हैं ना किसी चीज़ का ये जैसे कहते हैं ना खुद ही अपने हाथ में लेना चाहते हैं, ठीक है। अपनी चीज़ को मतलब खुद हैंडल करना चाहते हैं। किसी सिचुएशन में ऐसा लग रहा है कि खुद चीज़ों को हैंडल करना चाहते हैं, ठीक है। ये किसी बात से लेकर जैसे कहते हैं ना अपने आप को हील भी कर रहे हैं। जैसे मैंने इनको बता, आपके बताया है कि यस इनका कोई पास्ट था, ये उस पास्ट को लेकर बहुत ज़्यादा सोच विचार कर रहे थे, बददुआएँ दे रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं बददुआ नहीं बल्कि अब इनके दिल में जैसे कहते हैं ना किसी को जाने दो, लेट गो करें कि अगर कोई नहीं आना चाहता, अगर कोई धोखा दे के चला गया तो उसके लिए भी बुरी बात नहीं आ रही। और ये सबसे अच्छी बात है, हम सहन करके भी मतलब किसी को बुराई नहीं दे पा रहे, यानी तो अच्छा ना बुरा कुछ भी नहीं सोचे किसी के लिए, चलो ठीक है जा रहा है जो जा रहा है, ठीक है, पास्ट था वो बीत चुका है, इस तरह से सोचें, अपने आप को अपने आप को हील करने की कोशिश करें। आपके लिए मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि एनर्जीज़ ये कह रही हैं कि आपके लिए कोई एक्शन लेना चाहता है, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि इन्होंने बाहरी तौर से मतलब जैसे कहते हैं ना रेडी नहीं है, लेकिन अंदर से मतलब जैसे कहते हैं ना कुछ मन बना लिया, अंदर से कुछ बातें हैं जिसके बारे में अटक जाते हैं, लेकिन ये बाहर से बिल्कुल रेडी दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ऐसा लगता है कुछ लोगों के लिए, सबके लिए नहीं है मैसेज ये, आपके जो पार्टनर काफ़ी मैच्योर हैं, मैरिड भी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ लोग यहाँ पे सेकंड मैरिज की भी सोच रहे हैं। ये मतलब जो जिस चीज़ को चुनना चाहते हैं उनके उनके हिसाब से ये बहुत बेस्ट हैं, आप इनके लिए बेस्ट हो और कहीं ना कहीं आपको चुनने के लिए अप्रिशिएशन चाहते हैं, ठीक है। लोग इनको अप्रिशिएट करेंगे, इनको ऐसा फील होता है। आपके लिए एनर्जीज़ क्या हैं, आपके लिए दिल के दरवाजे खोलना चाहते हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, ये मुझे एनर्जीज़ दिखाई दे रही है। स्ट्रांगली मुझे ऐसा लगता है कि पहले डरते थे, लेकिन अभी डर से बाहर आके जैसे चीज़ें कंप्लीशन पर है और किसी को फॉरगिव भी कर रहे हैं, ठीक है। अगर कोई पास था तो उसको जाने दे रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि पहले इनको बहुत ज़्यादा फील होता था कि किसी ने मेरे साथ ऐसा किया, लेकिन अब उन बातों को भूल कर ये आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है। ये एनर्जीज दिखाई दे रही है। आज नंबर वन आपके लिए इम्पॉर्टेंट होगा और टेन नंबर और क्या है, नंबर सिक्स आपके लिए इम्पॉर्टेंट होगा, नंबर फाइव भी, ठीक है। सिक्स और फाइव इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी लग रही है कि कोई बहुत अच्छा इंसान है जो कि वाकई में अपनी ज़िंदगी को सुधारना चाहता है, ठीक है। इस तरह से एनर्जीज आ रही हैं। और आपके रिलेशनशिप के बारे में इन दिनों आप उनके दिमाग में क्या चल रहा है, तो मैं ये कहूँगी कि कोई कॉन्फ्लिक्ट है या कोई जैसे कहते हैं ना कोई बात है ऐसी जिसके जिसके लिए ये वाकई में उसको डीप डाउन मतलब अंदर से मतलब सही करना चाहते हैं आपके साथ, जो भी रिलेशनशिप है उसमें कोई कॉन्फ्लिक्ट है या जो भी आपके बीच में चल रहा है उसको अच्छे ढंग से करना चाहते हैं। मैं देख पा रही हूँ कि यहाँ पे आज आज आपके लिए लाइट रेड कलर या फिर यस ऑरेंज कलर, ये बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। किसी किसी के लिए red colour, light red colour यानी कि पिंकिश रेड जो होता है वो भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। किसी ने ऐसा कुछ पहन रखा है तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। किसी के बैंगल्स भी मतलब लाइट रेड कलर के, गाजरी कलर के दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट करेंगी। कुछ कुछ के लिए येलो कलर भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे सिक्स और वन नंबर स्ट्रांगली मुझे दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, इनकी एनर्जीज़ ये है कि डीप डाउन ये किसी आ, मसले का हल ढूंढना चाहते हैं। डीप डाउन कोई कॉन्फ्लिक्ट है आप में या जो भी बात चल रही है उसको ये डीप डाउन सॉर्ट आउट करना चाहते हैं, लेकिन ऊपर से ये दिखा रहे हैं कि मुझे परवाह नहीं है, ठीक है। इस तरह से मैं देख पा रही हूँ। आपके रिलेशनशिप में ऐसा ही है कि मतलब जैसे कहते हैं थोड़ा सा टेंशन में नहीं है, इनको जो करना है वो इनको पता है क्या करना है, ठीक है। तो बहुत रिलैक्स होके बहुत शांति से करना चाहते हैं। इनको पता है कि इनके सामने दो ऑप्शन है, लेकिन ये किसको चुनेंगे, क्या करेंगे, इनको सब कुछ पता है, ठीक है। क्योंकि आपको एक जैसे कहते हैं ना एक खजाने की तरह मानते हैं, आपको एक बहुत वैल्यूबल चीज़ मानते हैं कि अगर आप ज़िंदगी में हुए तो बहुत कुछ ये गढ़ जीत लेंगे। इस तरह से इनको लगता है कि यानी कि बहुत कुछ जीत हासिल होगी, हर क्षेत्र में जीत हासिल होगी। इनको स्टिल ये पता नहीं है कि आपके लिए जैसे कहते हैं ना कन्फ्यूजन तो है ही, दो ऑप्शन इनके पास है, लेकिन ये किसी पास्ट को भुलाना चाहते हैं, आपके साथ कंटिन्यू करना चाहते हैं। यहाँ पे ऐसा भी लगता है कि ये ना तो आपके साथ जो पास्ट था उसको वापस मतलब पास्ट बहुत अच्छा रह चुका है, लेकिन एट प्रेजेंट मुझे ऐसा लगता है कि आपको ऐसी स्थिति परिस्थितियाँ में है जहाँ पे आपको एक डिसीज़न लेना है, ठीक है। तो आपके पार्टनर वो ही करेज यानी कि हिम्मत और ताकत रख के वो डिसीज़न लेने के मूड में है, ठीक है। ये पास्ट आपके साथ बहुत अच्छा था, उसको ये भुला नहीं सकते, लेकिन ये प्रेजेंट में ऐसी सिचुएशन आ रही है जब इनको कोई डिसीज़न लेना है, ठीक है। या तो आपने अल्टीमेटम दे दिया, फिर ऐसा कुछ कहा है जिसके कारण इनको लगने लगा है कि अब तो कुछ बोलना ही पड़ेगा, ठीक है। ये कहीं ना कहीं पुरानी चीज़ों को, पास्ट को बुला रहे हैं और आपके साथ कंटिन्यू करना चाहते हैं। इनको पता है कि आपके साथ स्टिल इनको कोई भविष्य नहीं दिखता, लेकिन ये पूरी कोशिश करेंगे कि इनके आपके लिए क्या कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा लगता है कि कोई आपके लिए हिम्मत और ताकत जुटा रहा है और लीडरशिप, जैसे कि मैंने कहा कि चीज़ों को अपने हक अपने तरीके से करना चाहते हैं, यानी कि अपने ढंग से करना चाहते हैं, चीज़ों को अपने अपने हाथ में लेना चाहते हैं, यानी कि और किसी पे नहीं छोड़ना चाहता, आप खुद इस रिलेशनशिप की बागडोर अपने हाथ में लेना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। और क्या है, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ रिश्ते इनके ऐसे हैं जो कि वाकई में सर्व नहीं करें, ठीक है। ये फैमिली इश्यूज़ भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इन फैमिली इश्यूज़ के बारे में ये नहीं सोचना चाहते, ठीक है। इनको लगता है कि ये चीज़ें और ये जो बातें हैं मेरे लिए नहीं है, ठीक है। मैं अपने ढंग से चलूँगा और मेरी तरह से काम करूँगा या करूँगी, ठीक है। इस तरह से मुझे यहाँ पे लग रहा है। करंटली आपको लेकर क्या सोचें, तो करंटली मुझे ऐसा लगता है कि ये आपसे रिकन्सलेशन सोच रहे हैं, आपकी दोस्ती को वापस पाना चाहते हैं। और क्या सोचे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि ये किसी हार्ट की हीलिंग कर रहे हैं, जैसे जैसे कोई पुरानी बात थी, ये किसी को कट ऑफ भी कर रहे हैं। ऐसा लगता है कि कुछ लोग यहाँ पे डिवोर्स की बात सोच रहे हैं, ठीक है। कुछ लोग अपने पार्टनर से वापस ज्वाइन होना चाहते हैं, अगर डिवोर्स नहीं तो कहीं ना कहीं अपने पार्टनर के पास वापस रिश्ता निभाने की सोच रहे हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। अगर आप मैरिड हैं तो डेफिनेटली आपसे रिकनसाइल।
रिकन्सलेशन चाहते हैं, ठीक है। अगर आप नहीं मैरिड है, कोई थर्ड पर्सन है, तो डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि ये अपने हार्ट की हीलिंग करके आपके पास वापस आना चाहते हैं। एक तरह से लग रहा है कि बहुत कुछ क्लियर बात बताएंगे आपको, ठीक है। क्लियर कम्युनिकेशन करना चाहते हैं। एट प्रेजेंट इनकी एनर्जीज आपको लेकर क्या सोचें तो वो यही है कि ये आपको क्लियर कट कुछ बताना चाहते हैं, रिकनसाइल होना चाहते हैं। चाहे आप इनसे मैरिड हैं, चाहे आप एक्स्ट्रा अफेयर में हैं, चाहे कोई भी सिचुएशन हो सकती है, ठीक है। ये एक्चुअली बैलेंस करना चाहते हैं, अपनी लाइफ को दोबारा अच्छे से ढंग से जीना चाहते हैं। और इनको ये लगता है कि इनको हमेशा मतलब ये लगता है कि ये हमेशा जो चाहते थे ज़िंदगी में वो इनको कभी भी मतलब मिला नहीं है, ठीक है। तो ये अब आपको खोने से भी डरते हैं, ठीक है। ये इनको लगता है कि अगर इन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया तो एट प्रेजेंट सिचुएशन ये है कि फिर आप मूव ऑन कर जाओगे या फिर कुछ और सोचोगे, इनके बारे में नहीं सोचोगे। इस तरह की एनर्जीज़ मुझे यहाँ पे लग रही है, यानी कि अब इनको डिसीजन लेना ज़रूरी है, इनको ये फील होता है, ठीक है। कुछ ना कुछ आपको बताना ज़रूरी है। ये अपने आप को पहले कंट्रोल करते थे, थर्ड पार्टी थी कोई, यस कोई भी हो सकता है, फाइनेंस करियर भी हो सकता है इनका, लेकिन कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी कोई है, अगर कोई मनुष्य है या मतलब कोई आम, कोई मेल फीमेल जो भी हैं, इनके थर्ड पार्टी है कोई, तो डेफिनेटली अभी उसके बारे में सोचना बंद कर चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ों को लेट गो कर रहे हैं, ठीक है। कोई है नहीं है इनकी लाइफ में, उसको इनका असर नहीं हो रहा, ठीक है। ये आपको ही चाहते हैं और आपके साथ ही आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपसे मैरिड हैं तो थर्ड पर्सन को छोड़ रहे हैं, और थर्ड पर्सन कोई है तो कुछ कुछ लोग मैरिज में भी मैरिज को छोड़ना चाहते हैं, ये मुझे यहाँ पे लग रहा है। क्योंकि यहाँ पे एक ऐसी एनर्जीज आ रही है जो इंसान को, जैसे कहते हैं ना, कुछ रिलेशनशिप तोड़ कर आगे बढ़ने के लिए कह रही है, ठीक है। तो अब आप अपनी परिस्थितियों से मत मैच कीजिएगा कि कौन सी परिस्थिति आपसे मिलती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए इनका नेक्स्ट क्या हो सकता है एक्शन आपके लिए। नेक्स्ट मुझे यहाँ पे देख रहा है कि आपके लिए कोई बड़ा कदम उठाना चाहते हैं, एक लव ऑफर आपको देना चाहते हैं, क्योंकि इनकी एनर्जीज़ में लगता है कि ये जैसे कि आपके साथ ही कमिटेड रिलेशनशिप निभाना चाहते हैं। इवन यहाँ पे आपसे प्यार है, बहुत अच्छी एनर्जी, मतलब आगे की एनर्जी मुझे इतनी स्ट्रांग लग रही है इनकी। जैसे कि मैंने बताया कि सबसे पहला ही मैसेज हमारे पास क्या आया था कि किसी में हिम्मत और ताकत जग रही है, ठीक है। कोई आपके लिए लीडरशिप निभा रहा है, ठीक है, आपके रिलेशनशिप की बागडोर ले रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अपने तरीके से काम करना चाहते हैं। अब इनको जो चाहिए वो उनको चाहिए, यानी कि ज़िंदगी में कुछ पाना है तो उसके लिए करेजियस होना ही पड़ेगा, इस तरह से सोचें। और ये डेफिनेटली कोई जैसे आपके लिए बहुत अच्छी एनर्जी, एक तो आपको लव ऑफर देना चाहते हैं जिसमें कहीं ना कहीं आपके लिए प्रपोजल है, ठीक है। बहुत सारे लोगों के लिए तो मुझे ऐसा ही लग रहा है कि लव ऑफर एक प्रपोजल है शादी का वगैरह का, ठीक है। ये आपसे दोस्ती चाहते हैं और आपको लॉन्ग टर्म तक अपने जीवन में रखना चाहते हैं। थोड़ा सा स्लो एनर्जी में इसलिए है क्योंकि कुछ रिश्ते अभी भी इनके बेमाने लग रहे हैं जो कि इनको छोड़ने हैं, ठीक है। लेट गो कर रहे हैं किसी पास्ट को, तो थोड़ा सा स्लो एनर्जी में है, लेकिन श्योरिटी इनके मतलब इनके इर्द गिर्द नज़र आ रही है, ठीक है। बहुत सॉलिड फाउंडेशन क्रिएट करना चाहते हैं आपके साथ, ठीक है, यानी कि लॉन्ग टर्म तक ही सोच रहे हैं। बात यह है कि अभी या तो किसी का डिवोर्स चल रहा है या फिर कुछ ना कुछ ऐसे प्रपंच चल रहे हैं जिसके कारण ही स्लो एनर्जी में अपने आप को थोड़ा सा गार्ड करके चलना अभी इनको ज़रूरी है, ठीक है। ओवरऑल आपके पार्टनर जो है किसी परेशानी से उभर के आ रहे हैं, ठीक है, और आपके साथ कमिटमेंट की सोच रहे हैं, ठीक है। ये बहुत सारे लोगों के लिए ऐसा ही है।
ओवरऑल कहूँ तो इनको अभी भी, अभी जब जैसे कहते हैं ना कि अभी की एनर्जी, इन दिनों क्या सोचें, कोई रिस्क लेने की सोचें, डेफिनेटली रिस्क लेना आपके लिए सही रहेगा, इनको ये लगता है। लेकिन रिस्की काम क्या होता है, रिस्की होता है, ठीक है। ये अभी पूरी तरह मतलब अपना माइंड नहीं बना सके, लेकिन चाहते यही कि आपके साथ जीरो से स्टार्ट हो, एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करें। लेकिन थोड़े कुछ लोग तो जैसे कहते हैं ना थोड़ा सा वेट करेंगे, कुछ लोग डेफिनेटली आपके लिए कोई रिस्क लेकर कोई काम करना शुरू कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे ऐसी एनर्जीज आ रही है कि आपकी न्यू बिगनिंग्स दिखाई दे रही है आने वाले टाइम में, ठीक है। तो इनका नेक्स्ट एक्शन बहुत अच्छा है, ये किसी कंट्रोल में नहीं रहेंगे, अपने आप को कंट्रोल से बाहर करेंगे और आपके लिए हिम्मत और ताकत रख के कुछ करने वाले हैं, ठीक है। अब मैं क्या देखूँगी, इनके कुछ मैसेज देखूँगी और <clears throat> एक सॉन्ग आपके लिए ज़रूर बोलूँगी, ठीक है। तुम मिले दिल खिले और जीने को क्या चाहिए, ये वन ऑफ माय फेवरेट भी है और मुझे अचानक ध्यान आया तो मैंने आपको बताया, ठीक है। आपको जिस इस गाने से कुछ ना कुछ मैसेजेस आज ज़रूर मिलेंगे, ठीक है। और लिटरली आज मैं बहुत आपके लिए वाकई में मैसेजेस पढ़ना चाहती हूँ इनके, ठीक है। ये कौन इंसान है जो आपके जीवन में है और बहुत अच्छी एनर्जीज़ में है। चलिए देखते हैं आपके लिए क्या एनर्जीज़ हैं। ऑल राइट गाइस, मैं कोशिश करूँगी कि जल्दी, ओके तो गाइस चलिए देख लेते हैं इनके मैसेजेस आपके लिए। ओके तो देखते हैं क्या मैसेजेस आज आज आपके लिए। और मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस हैं बट कुछ नए मैसेजेस लेती हूँ, ठीक है। ओके ऑल राइट, ओके तो आज आपको क्या मैसेज है, जो गिरेगा हम वो लेंगे, ठीक है, ऐसे नहीं लूँगी मैं। यूनिवर्स हमें बताइए क्या मैसेजेस है मेरे व्यूअर्स के लिए, जो वीडियो देख रहे हैं उनके लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं इनके पार्टनर। तुम मिले दिल खिले और जीने को क्या चाहिए, चिंता तुझे। बहुत ही प्यारा सॉन्ग है गाइस, मुझे पूरा नहीं आता। <laughs> गाइस ये तो मेरी हमेशा की हमेशा की समस्या है, मुझे कोई गाना याद नहीं रहता, टाइम ही नहीं मिलता। ओके कुछ और एक आध और ले लेते हैं, क्या कहना चाहते हैं, चलिए देखते हैं। काफ़ी सारे हो गए हैं और मैं धीरे धीरे पढ़ूँगी ताकि आपको समझा पाऊँ, ठीक है। तो सबसे पहला मैसेज है, I remember every detail of that day, यानी कि आपसे कभी मिले थे उस दिन की सारी यादें इनको डिटेल में याद है। <laughs> तो गाइज़ मुझे भी बताइए क्या आप कभी ऐसी तरह इस तरह से मिले थे जब आपको वाकई में याद रहनी चाहिए ऐसी चीज़ें, ठीक है।
Do you think about me too as I जैसे कि ये सोच रहे हैं, क्या आप भी इनके बारे में सोच रहे हैं, पूछना चाहते हैं आपसे, ठीक है? <laughs> क्या आप भी इनके बारे में सोच रहे हो जिस तरह से अभी ये सोच रहे हैं, ठीक है? Have you anyone else in your life यानी कि इनको डाउट हो रहा है कि आपकी लाइफ में कोई और तो नहीं है, ठीक है? बहुत अजीब बात है। चलिए और देखते हैं। I live with this regret every single day यानी कि कुछ ना कुछ रिग्रेट है इनके। जैसे कि मैंने बताया इनका कोई पास्ट था, उसके लिए हमेशा एवरी सिंगल डे इनको मतलब फील होती है कि मैंने ऐसा क्यों किया, पास्ट क्यों क्यों है ऐसा, ठीक है? मेरी ज़िंदगी में कुछ रिग्रेट है, उनके लिए पछता रहे हैं। आई लव यू अनकंडीशनली यानी कि आपको ये बहुत बिना शर्त के प्यार करना चाहते हैं या फिर करते हैं, ठीक है? My feelings getting more day by day यानी कि <laughs> आपके लिए ये दिन बर दिन इनकी फीलिंग्स बढ़ती जा रही है, ठीक है? नेक्स्ट क्या है हमारे लिए message I have a hard time expressing how I feel ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है इनको ये कुछ समझा पाएँ, आपको एक्सप्रेस कर पाएँ, इनके लिए बहुत बड़ी मुश्किल है ये, ठीक है? बड़ी मुश्किल है। <laughs> I don't want to be alone anymore यानी कि और ये अकेला नहीं रहना चाहते और ये आपसे दूरी बर्दाश्त नहीं करें, ठीक है? तो ये आज की रीडिंग थी गाइज़ और इसके अलावा मैं इंटूटिव दो मैसेज और लूँगी आपके लिए। मेडिटेट कीजिए मेरे साथ। ये एक्चुअली ये पूछना चाहते हैं, फ़र्स्ट बात तो इनका मैसेज ये है कि क्या आपकी कोई तमन्ना जुड़ी है इनसे, ठीक है? क्या आपकी कोई डिज़ायर्स है जो आप बोल नहीं रहे हो, ठीक है? इनको लगता है कि आप इन दिनों कुछ बोलना चाहते हो लेकिन बोल नहीं पा रहे हो, ठीक है? तो आपसे ये पूछना चाहते हैं। और दूसरा मैसेज मेरे लिए ये है, आपके लिए, मेरे लिए नहीं आपके लिए <laughs> गाइस, तो आपके लिए दूसरा मैसेज ये है कि आप जो भी पहनते हो इनको बहुत बहुत अच्छे लगते हो, यानी कि जैसे भी हो आप, जो भी हो, ठीक है, जिस तरह से भी दिखते हो आप इनको बहुत पसंद हो। ये यही कहना चाहते हैं कि आप किसी से अपने आप को कंपैरिजन मत करो, आप जो भी हो जैसे भी हो बहुत अच्छे लग, बहुत ही अच्छे लगते हो इनको, ठीक है। हम्म। <laughs> तो गाइज़ मैं गाना गाते गाते रह गई क्योंकि मुझे आगे आते ही नहीं था, ठीक है। तो आज की रीडिंग में बस इतना ही, नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ, इसलिए आपको मेरा वेट करना है, ठीक है। कुछ भी समझ आया, पसंद आया, लाइक के साथ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ठीक है, मोटिवेशन के लिए, ठीक है। आगे रीडिंग्स और भी अच्छी लाऊंगी, ठीक है। बारी बारी से हम मंथली रीडिंग भी करूँगी और बहुत कुछ करने वाली हूँ आपके लिए, बहुत प्लानिंग है मेरी इस चैनल के लिए, ठीक है। Thank you so much, next reading में मिलती हूँ आपके लिए बहुत जल्द। Bye bye.